डर्मेटोलॉजी के इस वीडियो में हम बात करेंगे Stevens Johnson syndrome की। Stevens Johnson syndrome स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन का डिसऑर्डर होता है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं स्किन की स्ट्रक्चर को। स्किन में सबसे ऊपर होती है एपिडर्मिस और उसके नीचे होती है हाइपोडर्मिस। एपिडर्मिस की स्ट्रक्चर देखें तो इसमें भी पांच लेयर होती हैं। सबसे ऊपर होती है स्ट्रेटम कोर्नी और सबसे नीचे होती है स्ट्रेटम बेसिली। स्ट्रेटम बेसिली में केरेटिनोसाइट पाई जाती हैं और Stevens Johnson syndrome में इन्हीं केरेटिनोसाइट पे अटैक होता है, जिससे सुपरफिशियल लेयर और डर्मिस के बीच में जो केरेटिनोसाइट हैं वो डैमेज हो जाती हैं, जिससे सुपरफिशियल लेयर डेड हो जाती है। सुपरफिशियल लेयर डेड होने के बाद इसकी शेडिंग होने लगती है और यहाँ पे कुछ दिनों के बाद में फिर से नई स्किन हील हो जाती है। तो आइए अब हम इसके पॉइंट्स को देखते हैं। सबसे पहला है कि ये disorder of skin and mucous membrane का है। It is also known as erythema multiforme major. इस पॉइंट को समझने के लिए हमको सबसे पहले इराइथमा का लेक्चर पढ़ना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको वीडियो में मिल जाएगा। इराइथमा मल्टीफॉर्मिस दो प्रकार की होती है, एक माइनर और दूसरी होती है major. Major erythema multiforme maximum drug के कारण होती है और इसकी जो सीवियर कंडीशन है, अगर हमने इसको ठीक से ट्रीट नहीं किया और सीवियर कंडीशन में चली गई तो उसी से Stevens Johnson syndrome हो जाता है। पहले हम लोग इसको इराइथेमा मल्टीफॉर्मिस मेजर के अंडर ही पढ़ते थे, लेकिन अब इसकी पैथोजेनेसिटी के कारण इसको अलग कर दिया गया है। यह टी सेल मीडिएटेड अटैक है ऑन केरेटिनोसाइट पे, जो हम पढ़ चुके हैं कि एपिडर्मिस की बेसल लेयर में जो केरेटिनोसाइट पाई जाती हैं वो टी सेल की एक्टिविटी के कारण डैमेज हो जाती हैं और एक क्योंकि ये टी सेल मीडिएटेड है इसलिए हाइपर सेंसिटिविटी फोर रिएक्शन होगा, क्योंकि हम जानते हैं हाइपर सेंसिटिविटी फोर रिएक्शन है वो सेल मीडिएटेड होती है। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Top layer of the skin dies, epidermis जो है वो डेड हो जाती है, set and begin to heal after some days या several days. It is a immune complex mediated. हम पढ़ चुके हैं हाइपर सेंसिटिविटी कौन सी रिएक्शन है, फोर्थ रिएक्शन। इसके बाद हम देखते हैं कि आखिर ये रिएक्शंस या इन्फ्लामेशन हमारी बॉडी में होते क्यों हैं। इसका मोस्ट कॉमन काज है मेडिकेशंस। हमारी बॉडी कुछ ड्रग्स के लिए एलर्जिक होती है जिससे Stevens Johnson syndrome हो जाता है। जैसे एंटीबायोटिक में हो गई सल्फा ड्रग्स, और भी एंटीबायोटिक हैं, anti epileptic drug, anti inflammatory drug. इसके सिम्टम्स में हमको फ्लू लाइक सिम्टम्स दिखाई देंगे जैसे कफ और स्नीजिंग। इसमें पेनफुल रेसेस और ब्लिस्टर्स बन जाते हैं।
जिसको हम डायग्राम में इजीली देख सकते हैं। और इसमें निकोल्स्की साइन पॉजिटिव होता है। निकोल्स्की साइन का मतलब है कि जब हम इस एपिडर्मिस लेयर को रब करेंगे तो यहाँ से सैड हो जाएगी, तो उसी को हम बोलते हैं निकोल्स्की साइन पॉजिटिव होगा। इसके बाद हम Stevens Johnson syndrome के ट्रीटमेंट को देखते हैं। ट्रीटमेंट इसमें सपोर्टिव और सिम्टोमेटिक ही दिया जाता है, जिसमें हम सपोर्टिव सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं और टॉपिकल अनेस्थेसिया दे देते हैं जो हमको पेन में आराम करता है। और जो भी एरिया है स्किन का जिसमें नेक्रोसिस हुआ है इसकी वजह से, उसको हम एंटीबायोटिक से कवर कर देते हैं। और हम पेशेंट को ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे वो थर्मल बर्न के पेशेंट को जिस प्रकार से हम ट्रीट करते हैं, ठीक उसी तरह से हम इस पेशेंट को भी ट्रीट करते हैं। और इसमें एक मोस्ट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि हम सिस्टेमिक स्टेरॉइड को यूज नहीं करते हैं, ये कंट्रा इंडिकेटेड है। और ये जो भी इंडिविजुअल्स में लीसन्स पाए जाते हैं वो टिपिकली एक से दो वीक में खुद से, मैक्सिमम पेशेंट में खुद से ही ठीक हो जाते हैं। Thank you for watching. If you not subscribe, please like and subscribe.